हाय एवरीवन, तो चलिए आज हम बात करते हैं जल जीवन मिशन के बारे में। देखिए हुआ क्या है, सरकार ने 2009 को एक प्रोग्राम शुरू किया था जिस प्रोग्राम का नाम था national rural drinking water programme. सरकार ने इस प्रोग्राम को अभी जल जीवन मिशन के साथ मर्ज करके कहा है कि 2024 तक जितने भी ग्रामीण परिवार हैं उन सभी को टैप कनेक्शन यानी कि tap water connection दिया जा सके, हर घर नल से जल। आगे हम इसके फीचर्स की बात करें तो विलेज वाटर सप्लाई इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए ताकि कोई दिक्कत का सामना ना करना पड़ सके किसी भी हाउस होल्ड को tap water connection देने के लिए। बाकी टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन की बात की गई है। कई बार क्या होता है कि पानी में कई सारे बैक्टीरियाज होते हैं, तो आपने टाइफाइड का नाम तो सुना ही होगा, तो ऐसी बीमारी ना हो तो इसलिए टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन की भी बात की की गई है ताकि पानी को पीने योग्य बनाया जा सके। आगे अगर हम बात करें ग्रे वाटर मैनेजमेंट की, तो कई बार हम नहाने में पानी वेस्ट कर देते हैं, बर्तन धोने में पानी वेस्ट कर सकते हैं, तो ऐसे पानी का अच्छे से मैनेजमेंट किया जा सके उसे हम कहते हैं ग्रे वाटर मैनेजमेंट। अब देखिए जल जीवन मिशन का गोल है कि 55 litres per capita per day, मतलब कि हर एक दिन में 55 लीटर्स वाटर जो है वो प्रोवाइड, प्रोवाइड करवाया जाएगा हर एक रूरल हाउस होल्ड को। अगर हम इसके इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म की बात की जाए तो नेशनल लेवल पे जो बॉडी बनी है वो है national Jal Jeevan mission. State level पे जो बॉडी बनी है वो है state water sanitation mission. District level पे जो बॉडी बनी है वो है district water sanitation mission, sanitization mission. और ग्राम पंचायत लेवल की बात करें तो पानी समिति, village water and sanitation committee. तो देखिए फंडिंग किस तरह से होगी जल जीवन मिशन में, यानी कि 90% जो शेयर होगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट वॉन करेगी और जो 10% फंडिंग होगी वो स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से होगी, वो भी सिर्फ उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश स्टेट्स के लिए और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के लिए। अगर यूटी की बात करें तो 100% पैसा जो होगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से होगा। और अगर बाकी रेस्ट ऑफ द स्टेट्स बात करें जो कि डेवलप्ड स्टेट हैं जैसे महाराष्ट्र और भी कई सारी स्टेट्स हैं, तो उनमें 50% जो पैसा होगा वो स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से होगा और 50% पैसा होगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से होगा। आगे अगर हम बात करें, अगर कोई अपनी तरफ से डोनेशन देना चाहता है तो वो डोनेशन दे सकता है राष्ट्रीय जल जीवन कोष में, ताकि हम हर एक ग्रामीण परिवार को tap water connection provide करवा सकें। तो देखिए यही था एक काफ़ी अच्छा मिशन है सरकार का। तो thank you very much.